Good Day to all of you. क्या आपको याद है कि आपने पहले के दो क्लास्स में अपने क्या सीखा था? आपने Standard toolbar के बारे में सीखा. Standard toolbar के अंदर कौन कौन से औप्शन को आप रख सकते हैं. Standard toolbar में आप Menu bar के उन सबी options को रख सकते हैं जिसे आप सबसे जादा उपयोग करते हैं और उनको सीधे अपने उपयोग में ले सकते हैं क्या आप बता सकते हैं कि blank slide में type कैसे करते हैं text tool की मदद से आप blank slide में type कर सकते हैं new slide को कैसे insert करते हैं इसे कितने तरीके से insert कर सकते हैं new slide को आप दो तरीके से insert कर सकते हैं पहला method आप slide pane में mouse या touchpad के right click करें वहाँ पे new slide विकल्प को select करें तो आपका new slide आ जाएगा दूसरा method आप insert menu पर click करें और new slide option को select करें तो एक नई slide आ जाएगी एक image की एक साथ में 5 copy बनाने के लिए क्या करेंगे एक image की एक साथ में एक से ज़्यादा copies बनाने के लिए duplicate option का view प्योग करेंगे अब आप सभी अपने computer को on करें और बताया गए किसी भी तरीके से impress की file को open करें आएए अब आज की class को शुरू करते हैं आज की class में आप file menu के कुछ option जैसे की wizard, send, property, template, printer setting और preview in web page ब्राउजर के बारे में सीखेंगे अब आप तीन slide को insert करें पहले slide में दिये गए paragraph को type करें दूसरे slide में एक picture के insert करें और last slide में किसी भी shape से किसी भी shape को insert करके दिखाएं आप चाहें तो उसकी formatting भी कर सकते हैं outline, fill color, line size, line width को भी बज़र सकते हैं आएए सबसे पहले तीन slide को लेते हैं इसके लिए सबसे पहले हम slide pane में जाएंगे, वहाँ पे right click करेंगे और new slide पे click कर देंगे एक नई slide आजाएगी जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं इसे blank कर दे, blank layout को select कर ले, layout option में जाके फिर हमने insert menu पे click किया, हम इस slide पे picture को insert करना है तो हम picture option को select करेंगे, फिर from file पे गए हैं from file पे जाके जिस picture को भी आप insert करना चाहते हैं तो उस picture को आप select कर ले हमने यहाँ पे penguin को select किया और open पे click कर दिया, आप देश सकते हैं जिस picture को मैंने select किया था, वह इस slide पे वह picture insert हो चुकी है जैसे का आप वीडियो में देख सकते हैं फिर से एक नई slide ले है, नई slide लेने के लिए slide pane पे जाके right click करें और new slide option को select कर ले, आप देश सकते हैं फैले blank slide है, अब हम इसके अंदर कोई object को draw करना है तो drawing tool वार में से जाके हमने किसी egg shapes को select किया, एक image को select किया और drag करके हमने इसे बना लिया जैसे का आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने drag करके इस object को बना लिया, अगर हमें इसके अंदर formatting करनी है तो सबसे पहले हम इसको select करेंगे, फिर select करने के बाद line and feeling option पे जाएंगे, और वहाँ पे line की style को सबसे पहले हमने change किया, फिर हमने इसके width को बढ़ाया, जैसे का अब देश सकते हैं, हमने line की width को बढ़ाया, line की color की option को change कर देंगे, अगर आपको इसके अंदर color fill करना है, तो color option में जाके color style को select करें, और यहाँ पे जाके किसी भी formatting, किसी भी style को select कर लें, जिस style को भी आप select करेंगे, वह इस style आपके चितर के अंदर object के अंदर आ जाएगा, जैसे का अब वीडियो में देख सकते हैं तो इस प्रकार से हमने तीन अलग-अलग slide लिये और उस पे अलग-अलग कारिय किये, आईए अब उन सभी options के बारे में सीखते हैं, जिनने आपने इंप्रेस की basic भाग में पूरा नहीं किया था, आईए अब wizard options के बारे में सीखते हैं, विजाड option की मदद से आप later fact जैसे और भी options के format को त्यार कर सकते हैं, विजाड option का उप्योग करने के लिए आप सभी को JRE software की आउसकता होगी, अगर आपके computer में JRE software नहीं है, तो आप wizard के किसी भी options का उप्योग नहीं कर पाएंगे, इसके लिए आपको JRE software अपने computer में install करना होगा, जिसकी मदद से आप wizard option का उप्योग कर पाएंगे, आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं wizard option का उप्योग कैसे करते हैं, आइए वीडियो की मदद से wizard option का उप्योग करना सीखे, सबसे पहले file menu पे click करें, फिर wizard option को select कर ले, यह आप आप देखेंगे, अलग-अलग format, letter, facts, agenda यह दिया हुआ है, अगर आपको अपनी document को letter format पर बनाना है, तो letter option पर click कर दे, जैसे के आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, इस तरीकी के box आजाएगा, पहले page design है, कि आप किस तरीकी के page design करना चाहते है, जो letter का format है, किस तरीकी का होना चाहिए, यहाँ पर business letter, formal letter और personal letter है, इन सब में अलग लोग options दिए हुए है, हमने यहाँ पर formal में select किया और office वाले option को selected लिया, फिर next पर click कर दे, letter format, आप जो country का है, किस country format में चाहिए, वो आप language यहाँ से select कर ले, ति return address envelope window, यहाँ पर click कर दे, subject line क्या होनी चाहिए, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते है, to, किसको letter भीजना जाता है, hello, इस तरीके से आप greeting add कर सकते है, complimentary close, आप यह सब लगा सकते है, पूटर में कोई text निख सकते हैं, अशे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, complimentary close में आप best regard, cheers, इस तरीके के options है, इसको आप अपने letter के अंदर use कर सकते हैं, पि next पर click कर दे, यहाँ पर sender address जिसे आप send करना चाहते हैं, वो आप address यहाँ से create कर सकते हैं, यह पर यूज करना हका अधिम्य बढ़ करना चाहते हमक्वünf नािव्ट साइप करने क्रमाट करने फिर पहले प्लूब करना चाहते तो अभिट बच्व。 इसे आप पर हो कि अधिस ब्लक्द करें एक सीग्जेट दो समय हैंबत आपकर सकते हैं जैसे कि हमने यहां पर computer चुछा आप चाहें तो फॉटर के अंदर कोई भी text जो आप अलग से mention करना चाहते हैं लेटर के अंदर वह आप type कर सकते हैं फिर next पर click कर दें यहां पर template अगर आप इस लेटर के अंदर पहले से जो template बने होगे अगर आप उसे add करना चाहते हैं तो आप यहां से insert कर सकते हैं हमें template यूज नहीं करना इसलिए हमने make manual changes पर click करके तक हमने Albanese பर fan पर आच अब जो अपने लेटर बनाया है इसलिए एक अगर आप देखना शाहते हैं तो open copy फे click करेंगे जैसि open copy फे click करेंगे तो आप देख़के एंगे जो आपने लेटर बनाया है जो लेटर का format है वो आपको यहां पर दिखाया यहां पर दिखाया जा रहा है यहां पर आपको यहां पर दिखाया जा रहा है यहां पे date तो इस प्रकास आप letter के format को आप त्यार कर सकते हैं तो इसे file menu पे click करें अपने pointer को wizard पे लेके जाएं fact पे click करें अगर आप fact के format में बनाना चाहते हैं तो इस ते की box आजाएगा आप business fact या personal fact जो भी आप बनाना चाहते हैं तो आपने आपने हां से choose कर सकते हैं तो select कर सकते हैं उनने प्रसमें फैक्स पे click किया fact बनाना है fact तो आपने click किया फिर next पे click कर देए यहां पे type message जो आप greeting line यूज करते हैं या फिर आप जो tag देना चाहते हैं है heading देना चाहते हैं वह आप यहां से दे सकते हैं जैसे काप को वीडियो में आप दिखा जा रहा है important information या अलग तरिके से जो भी है आप उसे अप select कर सकते हैं तो इस salvation में आप जो greeting यूज करते हैं वह आप greeting यहां पे यूज कर सकते हैं इस पर क्लिक करें अगर आप पहले की कोई template बना रखें अगर उसे आप इसमें add करना चाहते हैं तो आप यहां से add कर सकते हैं फिर finish पर क्लिक करें अब इस track को आप कहा पर save करना चाहता है किस नाम से save करना चाहते हैं तो आपने आपने नाम लिख सकते हैं हमने नाम नहीं लिखा पहले से लिखा हो था और फिर save पर क्लिक कर दिए आपन कॉपी पर क्लिक करें जो आपने create के effect लिटों से देखने के लिए कि आपने किस format में बना effect वह आपको यह आपने दिखाए देगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाए जा रहा है जो एक format है वह format में आपका यह त्यार हो जाएगा इसे close कर दें फिर से file menu पर क्लिक करें इसी तरीके से आप agenda को भी बना सकते हैं हम आगे presentation प्रेंटेशन से आप अलग से document अलग से नए file को आप open कर सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाए जा रहे हैं कि आपके क्लिक क्लिक क्या एक नहीं फाइल ओपन हो गई है आपके क्लोज कर दें से प्रेंटेशन से फाइल मेन्यू पे क्लिक करें विजाड पे क्लिक करें वैब पेज आप यहां से कोई page को यहां कोई document को आप इंसर्ट कर सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाए जा रहा है चल के फिर हैं पर प्रेंट इंजाग करें यहां पे कोई भी डॉक्यूमेट आप सर्ट कर लें यहां पर अमने एक एक प्लिक किया और कि एक नोब को इसे प्लियो में दिखा ही प्लिक यहां पर आप जैसे कि आपको वीडियो में दिखाए जा रहा है कास्क वार में से अपने स्लाइट पे आ जाएं जो आपकी स्लाइटर से जो डोक्युमेंटर से स्लेक्ट कर लें पर इसे फाइल मेन्यू पे क्लिक करें विजाट पे जाएं कि डुक्यमेंट को सकते हैं कि अगर आपको इसे Microsoft Office में करना है तो आप उसे सब्सक्राइब कर ले है कि इसे की फॉर्मेट में अगर आपको चेंज करना है तो इसे अप करें फिर नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं जहां पर आप सेफ करना चाहते हैं उस लोकेशन को आप सब्सक्राइए कि अब करें और टेस्टॉप को रखती है तो पर पूर्ट में यह आ पर आप आप सेफ उप्षन है इसे भी हमें अब करेंगे कि नेक्स्ट पे क्लिक कर दें और कनवर्ट पे क्लिक कर दें किसी तरीके से आप डोकिमेंट को कनवर्ट कर सकते हैं तो इस प्रकार से आप wizard option का उप्योग कर सकते हैं आई एफ send option के बारे में सीखते हैं क्या आप बता सकते हैं send option का उप्योग क्यों करते हैं send option की मदद से आप impress की file को किसी दूसरे user को send कर सकते हैं send option के माध्यम से send करने के लिए आपके पास outlook पर account होना जरूरी है अथवा आपकी window जैसे की 8 और 10 outlook किसी भी live account से login होना चाहिए तो आप बिना outlook के भी किसी को email भेज सकते हैं अगर आपकी window किसी भी live account से login नहीं है तो आपके पास outlook account होना चाहिए आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कि document को कैसे send करते हैं आइए वीडियो की मदद से send विकल्प का उप्योग करना सीखते हैं अगर आपको इस फाइल को directly किसी दूसरी यूजर को send करना है बेजना है तो उसके लिए हम send option का उप्योग करेंगे जैसे का आपको वीडियो में दिखा जाया है हमने सबसे पहले file menu पे क्लिक किया एक वाक्स उपन हो गया जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं फिर आपको अपने pointer को send option पर लेके आना है जहां पर अलाग लग options दिए हुए है send as email, document as email, document as open document presentation, document as Microsoft presentation, email as PDF document as email जब आप इस पे click करेंगे एक box open हो जाएगा जो outlook का हो जो पहले से configure है इसके साथ जैसे के आपको बताया गया था अगर आप document को send करना चाहते हैं तो इसके साथ आपका account link होना चाहिए यह account पहले से link था इसे लिए डारेक्टरी यह outlook open हो गया तो जहां पर टू लिखा हुआ है वहां पर आप किसी दूसरे user id का mail id आप टाइप करेंगे जिसा आप बेजना चाहते हैं हमने एक्जामपल की रूप में यहां पर abcd at computer.org टाइप किया फिर अगर आप subject में आप कुछ भी दे सकता है यहां पर जो भी आपका subject होगा फिर send के button पर click करेंगे जैसे आप send की button पर click करेंगे अगर internet connection होगा तो यह document दूसरे user को send हो जाएगा हमें नहीं करना सा इसलिए हम नहीं आप कैंसिल कर दिया close के button पर click करेंगे से cancel कर दिया हम तो इस परकार से आप send option का उप्योग कर सकते हैं आईए आप file menu के property विकल्फ के बारे में सीखते हैं क्या आप जानते हैं property option से क्या होता है property option की मदद से आप impress की file के बारे में जानकारी ले सकते हैं जैसे कि file को कब save किया था file की details जैसे कि कि कितने page number कितने words कितने paragraph file या size कितना हैं यह सब जानकारी दे सकते हैं क्योंकि property के बहुत से options होते हैं जैसे कि general description security statistics आईए अब वीडियो की मदद से इन सभी options का उप्योग करना सीखते हैं आईए वीडियो की मदद से property options के बारे में सीखते हैं कि property options से क्या होता है अपने pointer को file menu पे लेके आए और वहाँ पे click कर दें जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है तो इस तरीके के आपके पास एक box दिखाई देगा box open हो जागा जैसे कि आपको वीडियो में द select है इसके अंदर कुछ चीजें पहले से दिखाई दे रही है जो हमारी file है वो file name क्या है आपने उसे save क्या है नहीं क्या है किस type की file है file कहाँ पे save है file के size कितना है किस date को create किया गया था किस date को modify हुआ था आप अगर आपने प्रिंट इसका लिया था तो प्रिंट डेट भी यहां पर सोग था total end time दिखाए कि जो हमने इसको save करने में यह time लगाया है वो सब कितना है तो आप यहां से देख सकते हैं second option description का है अगर आप इस file के बारे में कुछ अलग से description देना चाहते हैं जैसे कि कोई important चीज़ है अगर कोई comments इसके बारे में लिखना चाहते हैं तो आप यहां से title, subject यह comment यहां पर दे सकते हैं लिख सकते हैं custom property हमें इसका उप्योग नहीं करना है तो इंटरनेट का options है यहां पर लिखा हुए do not refresh automatically refresh this document यहां से आप अलग कोई page को जैसे अगर यहां पर time define करना चाहते हैं जैसे कि यहां पर 5 seconds के दिया है तो 5 seconds बाग और automatic page refresh होता रहेगा यहां पर हम कोई file को select करने हैं पहले हमने file को select किया फिर open पर click कर दिया अब यह देखता हमने hyperlink के थूरू उस file को मुने यहां पर link दे दिया है अगर हम ok पर click करके करते हैं तो हर 5 minutes के बाद वह file refresh होता रहेगा तो directly open हो जाएगा वह file फिर से file पर click करें properties option को select कर लें refresh इस document को में select किया यहां से आप time define कर सकते हैं जिसने second के आप time लेंगे उसने second बाद जो आपको document हो refresh होता रहेगा अगला option security का है यहां पर अपने document में security लगा सकते हैं उसे आप save कर सकते हैं जैसे option देवर फाइल open file read only अगर आप open file read only पर click करेंगे तो इसके अंदर यह फाइल सिफ read करने के काम है कोई भी इसके अंदर changes नहीं कर सकता क्योंकि हम नहीं करना इसे security नहीं लगाना यह सिफ आप लोगों को बताने के लिए है कि अगर आप security लगाना चाहते तो open file read पर click कर दें जिससे आपकी file secure हो जाएगी तो इस परकार से आप property का उपयोग कर सकते हैं आए printer setting के बारे में सीखते हैं क्या आप बता सकते है printer setting से क्या होता है printer setting का उपयोग तब करते हैं जब आपको कोई document प्रिंट करके hard copy में लेना है क्योंकि computer पर जो आपका data होता है उसे soft copy बोलते हैं आएए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं printer का उपयोग कैसे करते हैं आए वीडियो की मदद से सीखते हैं printer की setting कैसे करते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको अपने pointer को file menu पे लेके जाना है जैसे आप file menu पे लेके जाएंगे वहाँ पे click कर दे left click करना है आपको तो इस तरकी के box open हो जाएगा जैसे के आप वीडियो में देख रहे हैं फिर printer setting पे click कर दे जैसे आप printer setting पे click करेंगे इस तरकी के box आपको दिखाई देगा पहले में printer name दिया हुआ है यहाँ पर जो भी printer connect होगा वह नाम आपको यहाँ पर सोध होगा फिर इसका की property का button है properties के button पे click करेंगे तो इस तरकी के box दिखाई देगा जैसे के आपको वीडियो में दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर अलागलग प्रकार की setting है advanced setting अगर आप paper output यहाँ पर copy count है अगर एक से ज्यादा करना चाहता है तो बढ़ा सकते हैं यहाँ से ग्राफिक का option दिया हुआ है image color management अगर इनको change करना चाहते हैं तो आप यहाँ से change कर सकते हैं कि डोक्यूमेंट options हैं कि यह पर अलग-अलग options दिखाई दे रहे हैं आपको printer features दे रखाए हैं कि डोक्यूमेंट options यहां पर डोक्यूमेंट option आप इसे enable कर सकते हैं advanced printing features को printer features यहां पर दे रखा है print all text as a black अगर आप चाहते हैं कि सारह प्रिंट ब्लैक में है तो इसे आप disable enable यहां से कर सकते हैं layout option दिया हुआ है यहां पर page order कि यह आपको front to back यह back to front करना है यह options दिया हुआ है वह आप यहां से select कर सकते हैं फिर printing shortcut का option है दूसरा option यहां पर what do you want में अलगलग options दिये हुए हैं जैसे कि general every printing photo printing यह अलगलग डाइप की printing options दिये हुए हैं आप इन में से किसी भी options को जिस तरीके के आप printing करना चाहते हैं फिर यहां पर print quality दिया हुआ है यहां पर अलगलग quality दिवी है normal fast यह अलगलग quality है आप यहां से change कर सकते हैं फिर paper type दे हुआ है फिर paper size आपको किस format में paper को रखना है वह आप यहां से change कर सकते हैं print on both side अगर आप दोनों side करना चाहते हैं यह orientation दिया हुआ है portrait और landscape किस mode में आपको printing करना है वो भी आप यहां से change कर सकते हैं print on both side अगर आपको दोनों side करना है तो भी आप change कर सकते हैं फिर यहां पर paper quality की option दिया हुआ है आप paper की quality अगर change करना चाहते हैं तो आप यहां से change कर सकते हैं यहां पर अलग अलग टाइप दिये हुए है जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं अगर आपको apply करना है तो आपको ok के button पर click करना होता है फिर real life digital photography यह अलग advanced features हैं तो इसका में यूज नहीं करेंगे फिर set का option है यहां पर type new quick set name फिर sizing का option है कि आपको actual size में चाहिए या फिर या अलग size में चाहिए actual size में चाहिए तो आप actual size को select करेंगे और अलग में चाहिए तो अलग format में आप यहां से select कर लेंगे फिर hundred percent of normal size यह option दिया हुआ है यहां से आप जो आपको text है text के size को आप यहां से increase और decrease कर सकते हैं कि आपको text के size कैसे चाहिए hundred percent में चाहिए यह आपसे ज़्यादा चाहिए जो आपने font type किया है जो आपको लिखा हुआ है वह आप यहां से change कर सकते हैं कि फिर finishing का option है यहां पर document options दिया हुआ है कि आपको कितनी seats जैसे कि यहां पर page seat दिया हुआ है two page per seat अलग-अलग page आपको कितने एक साथ में print कराना है seat के साथ आप यहां से change कर सकते हैं हमने यहां पर one page per seat का option select किया है आप चाहिए तो अलग options को select कर सकता है आपको अपने जुरुत के अनुसार पिर अगल options color का है यहां पर दो color हों में आपके print in gray scale जब आप print in gray scale को select करेंगे तो जो आपको जो होगा वो gray scale में यानि कि black and white में आएगा आप इसको unselect करेंगे तो वो color में आएगा तो इस प्रकार से आप अपने जुरुत के अनुसार स्टाइटिंग कर सकते हैं पिर अगला option option का है option विकल पर क्लिक करेंगे तो यहां पर भी अलग अलग type के setting दिये हुए हैं हमें इससे नहीं करना है इसलिए अगर आपको जो भी changes किया है उसके बाद आपको ok के button पर क्लिक करना है तो इस प्रकार से आप printer setting कर सकते हैं अलग अलग अपने जुरुत को नुसार उसको setting कर सकते हैं आईए अब template के बारे में सीखते हैं क्या आप जानते हैं template को उप्योग क्यों करते हैं template की मदद से आप template बना सकते हैं जिसे आप बाद में उसका उप्योग कर सकते हैं अगर simple बासा में समझाएं तो यह आपके कुछ पहले से किये गए कारियों को दिखाता है जिसे आप उप्योग कर सकते हैं template को आप अपने document में paste कर सकते हैं आए वीडियो को देखकर सीखते हैं template का उप्योग कैसे करते हैं आए वीडियो की मदद से template option का उप्योग करना सीखें template लगाने के लिए यह template बनाने के लिए आपको सबसे पहले file menu पे क्लिक करना है करने के बाद आपको template option को सेलक करना है template option पर पॉइंट रखेंगे यहां पर अलाग लोग options दिखाए दे रहा है organize, address book, secure, save, edit सबसे पहले हम इसे save करेंगे क्योंकि अब भी हमारा template बना नहीं है इसलिए हमने save पर क्लिक किया यहां पर new template option दिखाए दे रहा है अब हम पर किसी एक नाम से save कर देंगे हमने abcd के नाम से save किया फिर ok पर क्लिक कर दिया तो अभी यह new template के अंदर abcd के नाम से save हो गया है हमें इसे लगाना है इसे insert करना है इसके लिए फिर से file menu पर क्लिक करेंगे template option पर जाएंगे और organize पर क्लिक कर देंगे जैसे organize पर क्लिक करेंगे जो template management option है box open हो जाएगा यहाँ पर यहाँ पर अलग अलग options दिये होगे हैं हमने my template पर क्लिक किया हुआ फाइल को save किया हुआ था तो आप my template में क्लिक करेंगे तो आप देंगे जो आपकी file थी ABCD वह यहाँ पर दिखाई दे रही है फिर इसे आपको import करना है export करना है वह आप command पर command के button पर क्लिक करें यहाँ पर आपको options दिखाई देंगे हमने by mistake import पर क्लिक कर दिया था क्योंकि हमने भी file को बनाए नहीं है सबसे पहले हम इसे export करना है इसे हम यहाँ से cancel करेंगे तो इससे command पर क्लिक करेंगे और export template पर क्लिक कर देंगे अब यह save करने के लिए पूछ रहे कि आपको इस template को कहा पर save करना है आप location सेलक्ट करने जहाँ पर भी आपको save करना है हमने desktop को select किया और same name ABCD रहने दिया और फिर save कर दिया अभी आपको देखना है कि आपका template कहाँ पर save हुआ है आप minimize करके check कर सकते हैं यहाँ आप दे सकते हैं एक template जैसी फाइल किया यहाँ पर template बना हुआ आ रहा है अब किसी भी document में इसका आप यूज कर सकते हैं तो इस प्रकार से आप template को बनाना सीख सकते हैं आए अब preview in web browser के बारे में सीखते हैं क्या आ बता सकते हैं preview in web browser का उप्योग क्यों करते हैं preview in web browser की मदद से आप अपने document को web page में देख सकते हैं यहाँ पर वेब पेज का मतलब है कोई ब्राउजर जैसे की इंटरनेट, एक्स्प्लोरर, गूगल, क्रोम, मोजीला, फायर बॉक्स, सफारी, इत्यादी इस ब्राउजर में आप अपने डोक्यूमेंट को देख सकते हैं आएए वीडियो की मदद से सीखते हैं, प्रिव्यू इन वेब ब्राउजर का उप्योग कैसे करते हैं इसके लिए सबसे पहले अपने पॉइंटर को फाइल मेन्यू पे लेके जाएं, वहाँ पे क्लिक कर दें एक box open होगा जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं फिर अपने pointer को preview in web browser पर लेकाए वहाँ पर click कर दे जैसे आप click करेंगे जो आपको document है वो किसी दूसरे browser में open हो जाएगा जैसे कि आप वीडियो में देख सकता है यह एक internet का page है जो आपको document है वो इस page पे open हो गया है जैसे आप यहाँ पर address bar देख सकते हैं यहाँ पर continue, last page और text का option दिया हुआ है आप अपने slide को एक एक करके सभी slide को यहाँ से देख सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है अगर आपको first page पे आना है तो आप first page पे क्लिक करेंगे तो आप first page पे आ जाएंगे preview in web browser की मदद से अपने document को किसी भी browser में open कर सकते हैं आप internet की page में अपने document को open कर सकते हैं task bar में आके अपने file को select करें अपने file को open कर लें तो आपकी file open हो जाएगी तो इस प्रकार से आप preview in web browser को उप्योग कर सकते हैं क्योंकि आज की class यहीं पर समाप्त होती है आप अपने file को close करें और computer को properly set down करें आज की class में आपने file menu के कुछ options जैसे की send property, template, printer setting preview in web browser के बारे में सीखा estás 2009 आप मेर झारे में आपने क्याक सुपर झापattend